अगर आप अपने बोर्डिंग वाले स्टेशन के एक या दो स्टेशन पहले से बैठना चाहते हैं ट्रेन में, या फिर अपनी बोर्डिंग के स्टेशन से एक दो स्टेशन बाद ट्रेन में आप बैठना चाहते हैं, तो इस सिचुएशन में आपके साथ क्या होने वाला है, क्या आप ऐसा कर सकते हैं या फिर नहीं, आपके ऊपर कोई भी फी एंड चार्जेस तो नहीं लगाए जाएंगे, क्या है रेलवे की गाइडलाइन, सारा कुछ मैं आपको आज की इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। साथ के साथ आपको इस वीडियो को स्किप करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। वीडियो यहीं से स्टार्ट होने वाला, तो आइए चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आप अपनी बोर्डिंग वाले स्टेशन से एक या फिर दो स्टेशन पहले से बैठना चाहते हैं तो इस सिचुएशन में क्या होने वाला है। तो दोस्तों, अगर आप अपने बोर्डिंग वाले स्टेशन से दो, तीन या फिर चार जितने भी स्टेशन पहले बैठना चाहते हैं, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके ऊपर पेनल्टी प्लस जितना भी फेयर होगा वो आपसे चार्ज किया जाएगा। ये बिल्कुल ही इनलीगल काम है। जो बोर्डिंग पॉइंट आपने दिया है आप वहीं से बैठ के अपनी ट्रेन में यात्रा करिए। अगर आप उससे पहले बैठ के ट्रेन में यात्रा करते हैं तो वहां पे आपके ऊपर फेयर प्लस पेनल्टी ये दोनों ही चीजें एक साथ यहाँ पे आपके साथ लगाई जाएंगी। अब हम लोग समझते हैं दूसरे सिनेरियो के बारे में कि आप अपने बोर्डिंग वाले स्टेशन से किसी भी अगले स्टेशन या फिर दो तीन स्टेशन बाद बैठना चाहते हैं ट्रेन में, तो उस सिचुएशन में क्या होने वाला है। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो यहाँ पे आपके साथ दो चीजें हो सकती हैं। या तो आपकी टीटी जो है आपकी टिकट को ही कैंसिल कर दें, जिसको रद्दकरण बोला जाता है, आपकी टिकट ही पूरी कैंसिल हो जाएगी, या फिर टीटी आपका थोड़ी देर वेट करेंगे और उसके बाद आपकी उस टिकट को आपको एब्सेंट मानते हुए किसी भी दूसरे वेटिंग वाले पैसेंजर को अलॉट वो कर सकते हैं। तो अगर आप अपनी बोर्डिंग वाले स्टेशन से अगले या फिर किसी भी नेक्स्ट दो तीन स्टेशन बाद बैठने की सोच रहे हैं तो आप ऐसा नहीं कर पाएंगे। अगर आप ऐसा करेंगे भी तो आपकी जो टिकट है वो दूसरे को अलॉट हो चुकी रहेगी, तो आप वहां पे पूरी तरीके से विदाउट टिकट माने जाएंगे। तो इस चीज का मेक श्योर करके बिल्कुल आप ध्यान दीजिएगा। अब आपके माइंड में क्वेश्चन ये उठ करके आ रहा होगा कि क्या आप अपने बोर्डिंग वाले स्टेशन को बदल सकते हैं या फिर नहीं। तो दोस्तों जी हाँ, बिल्कुल आप अपने बोर्डिंग वाले स्टेशन को बदल सकते हैं, लेकिन आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा। सबसे पहला पॉइंट ये है कि अगर आपने विकल्प स्कीम को लिया हुआ है तो आप वहां पे अपने बोर्डिंग वाले पॉइंट को चेंज नहीं कर पाएंगे। दूसरा जो ऑप्शन है, आप अपने ट्रेन के शेड्यूल डिपार्चर टाइमिंग के 24 घंटे पहले ही अपनी बोर्डिंग पॉइंट को चेंज कर सकते हैं, इसके बाद आप अपने बोर्डिंग पॉइंट को चेंज नहीं कर पाएंगे। और तीसरा और सबसे जो लास्ट पॉइंट है, अगर आप अपने एक बार boarding station को चेंज कर देंगे तो आप उसको दोबारा से पहले वाला boarding station या फिर कोई भी अदर boarding station चेंज नहीं कर पाएंगे। तो बेसिकली ये दो तीन पॉइंट है जिनका आपको ध्यान रखना है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपके मन में भी कोई डाउट रह गया हो तो आप बेझिझक मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care and happy journey.